Hi everyone, welcome back to Educational Hix. This is Prem. So कैसे हो आप सब? Please let me know in the comment section. आज की वीडियो Class 8 NCERT Science के chapter number 17 stars and the solar system पर होने वाली है। अच्छा, जब कभी भी आप स्टार्स के बारे में सोचते हो, आपके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस आते होंगे। जैसे मैं कल स्टार्स को देख रहा था, मैंने सोचा कि क्या आसमान में दिखने वाले सभी स्टार्स इक्वली ब्राइट होते हैं? मतलब आसमान में हमें जितने भी स्टार्स दिखते हैं क्या वो एक जैसे चमकते हैं? मैंने ये भी सोचा कि क्या आसमान में जिस कलर का हमें स्टार दिखता है, व्हाइट कलर का, क्या स्टार एक्चुअल में व्हाइट कलर का होता है या किसी और कलर का होता है? आप भी ऐसा सोचते होंगे। तो आज के इस पर्टिकुलर Part 2 में, चैप्टर नंबर 17 के Part 2 में हम ऐसे ही बहुत सारे इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के पीछे का साइंस समझेंगे। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने ऑलरेडी चैप्टर नंबर 17 का Part 1 अपलोड कर रखा है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो मेरी जान बहुत कुछ मिस कर रहे हो आप। ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर जाओ, वीडियो को क्लिक करो और जरूर देखो। इसके पहले के जितने भी चैप्टर्स हमने अपलोड करे हैं Class 8 के लिए, उन सभी चैप्टर्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पार्ट वाइज मिल जाएगी। तो वीडियो पर क्लिक करो और वीडियो को जरूर देखना, सभी वीडियोस को देखो, बहुत मजा आएगा। So let's get started.
Hi, welcome to computer screen. This is part 2 of chapter number 17, Stars and the Solar System. Part 1 में हमने क्या पढ़ा था? हमने मून के बारे में पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि मून का सरफेस कैसा होता है। हमने ये भी पढ़ा था कि फेजेस ऑफ मून क्या होते हैं, कि हमें धरती से मून का अलग-अलग चेहरा क्यों दिखाई देता है, कभी हमें फुल मून दिखाई देता है, कभी हाफ मून दिखाई देता है। ये सारी चीज़ें हमने फर्स्ट पार्ट में डिस्कस कर लिया था। मेक श्योर कि आपने फर्स्ट पार्ट की वीडियो ज़रूर देखी हो, क्योंकि सेकंड पार्ट आपको तभी समझ में आएगा। Now second topic of this particular chapter is stars. हम सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स के बारे में पढ़ रहे हैं, हम उन चीज़ों के बारे में पढ़ रहे हैं जो स्काई में हमें दिखते हैं। हमें स्काई में मून दिखता है तो हमने मून के बारे में पढ़ा। अब हम स्टार्स के बारे में पढ़ेंगे, तारों के बारे में पढ़ेंगे। देखो क्या लिखा है इसने, इसने कहा है कि what other objects do you see in the night sky. अगर तुम खुले आसमान में देखो ना तो तुम्हें आसमान में मून के अलावा और कौन सी चीज दिखाई देती है? तुम देखोगे कि there is a large number of stars in the sky. तुम देखोगे कि आसमान में मून तो है ही, मून के साथ साथ बहुत सारे मिलियंस ऑफ स्टार्स हैं, लाखों की संख्या में तारे हैं आसमान में।
Observe carefully on a dark night and from a place away from a big city. करना क्या है आपको, कभी आप ना खुले आसमान की तरफ देखो, लेकिन कहाँ से? शहर से दूर, जहाँ पर बड़ी-बड़ी लाइट ना हो, जहाँ पर बहुत ज्यादा धूल मिट्टी पोल्यूशन ना हो। मतलब अल्टीमेटली आप अगर गांव में रहते हो और तब आप अगर आसमान को देख रहे हो, स्काई को देख रहे हो ना, तो बहुत ध्यान से देखो और ये जानने की कोशिश करो, are all the stars equally bright? क्या आसमान में दिखने वाले सभी तारे एक जैसे चमकते हैं? आप जब बहुत ध्यान से देखोगे ना, आपको लगेगा कुछ जो स्टार्स हैं वो बहुत ज्यादा चमकदार हैं और कुछ स्टार्स बहुत कम चमकते हैं। ऐसा क्यों होता है? सिंपल सा रीजन है कि हम अर्थ पर रहते हैं और अगर कोई स्टार अर्थ से बहुत ज्यादा दूर है तो वो हमें छोटा दिखेगा। आपको पता ही है कि दूर की चीज हमें छोटी दिखती है, ठीक है। लेकिन अगर अर्थ से कोई स्टार पास में ही है, यहीं पर है, तो अर्थ को वो चीज, वो स्टार बड़ा दिखेगा, थोड़ा ज्यादा चमकदार दिखेगा। तो बस सिंपल सा यही फंडा होता है कि कुछ स्टार्स अर्थ से बहुत ज्यादा दूर होते हैं जो हमें हल्के फुल्के दिखाई देते हैं, बहुत कम दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ स्टार्स अर्थ से बहुत ज्यादा पास में होते हैं जो हमें बहुत ज्यादा चमकदार दिखाई देते हैं। जैसे सन, हमारा सन भी एक स्टार है और ये अर्थ से बहुत ज्यादा पास में है, इसलिए ये इतना चमकदार और इतना बड़ा दिखाई देता है, ठीक है। Yes, sun is also a star. चलो एक क्वेश्चन आपके दिमाग में ये भी आता होगा कि क्या सभी स्टार्स एक कलर के होते हैं? तो इसका सिंपल सा आंसर होगा बेटा नहीं। देखो स्टार्स के जो कलर होते हैं ना वो डिपेंड करता है उनके टेम्परेचर पर। फॉर एग्जाम्पल आप ऐसे कह सकते हो कि जो स्काई में हमारे सबसे हॉटेस्ट स्टार्स होते हैं, हमारे आसमान में जो सबसे गर्म स्टार होते हैं ना, वो कैसे दिखते हैं हमें? वो हमें ब्लू कलर के दिखते हैं, ठीक है, समझ में आया। अब इससे जो थोड़ा ठंडे स्टार्स होते हैं, जो ब्लू से थोड़ा कम टेम्परेचर वाले स्टार्स होते हैं, वो हमें व्हाइट कलर के दिखते हैं, ठीक है। अब व्हाइट से जो थोड़ा ठंडे होते हैं वो हमें येलो कलर के दिखते हैं, ठीक है। और ऐसे स्टार्स जो सबसे ज्यादा ठंडे होते हैं, जो सबसे ज्यादा कूलेस्ट होते हैं, वो हमें रेड कलर के दिखाई देते हैं। तो अभी समझ में आया कि जो स्टार्स के अलग-अलग कलर होते हैं वो क्यों होते हैं, वो उनके टेम्परेचर की वजह से होता है। सबसे जो गर्म स्टार है वो ब्लू कलर का होगा, इससे जो कम गर्म है वो व्हाइट कलर का होगा, व्हाइट से भी जो कम गर्म स्टार है वो येलो कलर का होगा, और सबसे ठंडा स्टार रेड कलर का होगा। तो फंडा समझ में आया बेटा जी? बिल्कुल समझ में आ गया होगा। चलो आपको एक बात तो और पता ही है कि जो स्टार्स होते हैं उनके पास उनकी खुद की लाइट होती है। जैसे हमारा सन जो है, सन, सन एक स्टार ही है। आपको पता है सन के पास कितनी लाइट है? यस, तो भाई जितने स्टार्स होते हैं ना उनके पास उनकी खुद की लाइट होती है।
Got it? देखो यहाँ पर बताया भी गया है कि sun is also a star. अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आता होगा कि why does it appear so large compare to the other stars. अब अगर आप बोलोगे कि भैया आप कह रहे हो कि हमारा सन भी एक स्टार है, तो जो बाकी आसमान में स्टार्स दिखते हैं वो तो बहुत छोटे दिखते हैं हमारे अर्थ से, ये सन हमें इतना बड़ा क्यों दिखता है? तो बिल्कुल सही सोचा आपने। जैसे देखो होता क्या है कि which appears bigger, a football placed near you और a football placed at a distance of 100 metre. देखो एक एग्जांपल लेते हैं, अ, अगर आप समझ लो आप ये हो, ठीक है, आप ये हो और आपके आंखों के बहुत ज्यादा पास एक फुटबॉल लाके मैं रख दूं और एक फुटबॉल मैं तुमसे 100 मीटर की दूरी पर रख दूं, ठीक है, एक फुटबॉल मैं तुम्हारे आंखों के एकदम पास रख देता हूं, एक फुटबॉल मैं तुमसे 100 मीटर के डिस्टेंस पर रख देता हूं, तुम्हें कौन सा फुटबॉल छोटा नजर आएगा? जो दूर है वो छोटा दिखेगा, जो पास है वो बड़ा दिखेगा। बिल्कुल ऐसे ही जो बाकी स्टार्स हैं वो अर्थ से बहुत ज्यादा लॉन्ग दूर है, बहुत ज्यादा दूर है, लेकिन जो सन है ना वो, वो हमारे बहुत ज्यादा नियर है, बहुत ज्यादा पास है। इसलिए इस बड़े वाले फुटबॉल की तरह अर्थ से सन जो है बड़ा सा दिखता है, बाकी स्टार्स छोटे-छोटे दिखते हैं। सभी, सभी स्टार्स होते सेम साइज के हैं, लेकिन ये जो सन है वो हमारे ज्यादा करीब है, ज्यादा पास है, इसलिए हमें बड़ा दिखाई देता है। समझ में आया इसके पीछे का फंडा? बिल्कुल सही। देखो इसी के लिए जो स्टार्स हैं हमें वो छोटे दिखाई देते हैं क्योंकि अर्थ से ये स्टार्स बहुत ज्यादा दूर हैं।
Hi everyone, welcome to Educational Hix. Let me tell you, class 8 वालों बाद में नहीं कहना कि भैया आपने बताया नहीं। मैं आपको बता दूं कि आपको प्ले स्टोर पर जाकर educational hikes coaching app install करनी है। Educational Hikes सर्च करो, जैसे मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसे करूंगा ओपन। ओपन करके आप जो भी नंबर से पढ़ना चाहते हो आप वो नंबर एंटर करो। यहाँ पर ओटीपी आएगा, ओटीपी रिसीव करो, वेरीफाई करो अपने इस, अ, पर्टिकुलर जो भी हमारा, फॉर एग्जांपल मेरा ओटीपी आ गया है तो मैं इसको एंटर कर देता हूं एंड एंटर करके हम सीधा एप्लीकेशन में चले जाएंगे। एप्लीकेशन में जाके आपको नीचे एक स्टोर का सेक्शन दिख रहा होगा, स्टोर पर जाइए। स्टोर पर Class 8 के लिए रिवीजन बैच चल रही है। इस रिवीजन बैच में बेटा आपको English, Science and Mathematics की डेली लाइफ क्लासेस प्रोवाइड की जाती हैं। डाउट सेशन प्रोवाइड करते हैं हम, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, रिवीजन नोट्स और NCERT solutions, Menti quiz, weekly test, बहुत सारी फैसिलिटीज आपको इस ऐप में देखने को मिल जाती हैं। So go to Play Store, install this application and जाकर कोर्स पर आप जैसे ही क्लिक करोगे ना, कोर्स को एनरोल करने का ऑप्शन आपको एकदम लास्ट में दिख जाएगा।
एनरोल करो एंड एंजॉय करो क्लासेस को। एक महीने बचे हैं, प्रिपेयर वेल, बाय बाय।
अब आगे चलते हैं, इन्होंने यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी है सन के बारे में, हमारे सबसे ज्यादा नियरेस्ट स्टार के बारे में। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो मैं आपको पढ़ा देता हूं क्या है यहाँ पर। यहाँ पे इन्होंने बताया है कि the sun is nearly 150 million kilometre from the earth. मतलब सिंपल सिंपल से यहाँ पे इन्होंने बताया है कि अर्थ से जो सन का डिस्टेंस है ना, वो कितनी दूरी का है, वो 150 मिलियन किलोमीटर दूर है हमारा अर्थ इस सन से, ठीक है। और आपको पता है सन भी हमारा क्या है, सन भी एक तरीके का हमारा स्टार है, ठीक है। अब सन, सन हमारे अर्थ से सबसे नियरेस्ट स्टार है, सबसे नजदीक वाला स्टार है। अब उसके बाद अगर हम दूसरा स्टार देखें ना, तो सन के बाद अर्थ से सबसे नियरेस्ट स्टार कौन सा है, Alpha Centauri. Alpha, Alpha Centauri हमारा सन के बाद सबसे नियरेस्ट स्टार है अर्थ के। और इसकी डिस्टेंस जानते हो कितनी किलोमीटर है, 40 trillion kilometres. Can you imagine यार, 40 ट्रिलियन किलोमीटर्स, मतलब मिलियन छोड़ो बिलियन छोड़ो, 40 ट्रिलियन किलोमीटर्स। तो आप समझ सकते हो कि अर्थ से सन कितना ज्यादा नजदीक है, केवल 150 मिलियन किलोमीटर। वहीं पर ये जो अल्फा सेंचुरी है, जो स्टार है, अर्थ से जो सबसे नजदीकी वाला स्टार है सन के बाद, वो 40 ट्रिलियन किलोमीटर है। और इसी के लिए हम स्टार को इतना छोटा सा देखते हैं और सन को इतना बड़ा सा देखते हैं, ठीक है। अब देखो, अब इतने बड़े बड़े डिस्टेंसेस है ना कि अगर तुम इनके जीरो भी गिनना चाहोगे तब भी ठीक से नहीं गिन पाओगे। 4 के बाद इन्होंने तेरह, थर्टीन जीरो लगाए हुए हैं। तो इतने बड़े बड़े डिस्टेंसेस को ना हम लाइट ईयर में मेजर करते हैं। अब आप पूछोगे कि भैया लाइट ईयर क्या है, तो भैया लाइट ईयर क्या है कि एक साल में, एक साल में distance, distance travelled by, distance travelled by light, मतलब एक साल में लाइट कितना डिस्टेंस ट्रेवल करती है उसको हम वन लाइट ईयर कहते हैं। मतलब क्या होता है, मतलब वन लाइट ईयर बराबर क्या होता है, one light year equal to कितना होना चाहिए, एक लाइट ईयर में अगर लाइट हमारी यहां से निकल के यहां एक साल में पहुंच रही है, एक ईयर में पहुंच रही है, तो हम बताएंगे कि इतनी डिस्टेंस को हम वन लाइट ईयर का नाम देंगे। सिंपल सी बात है, लाइट ईयर का मतलब क्या है, एक साल में लाइट जितनी दूर चलती है उस डिस्टेंस को हम लाइट ईयर कहते हैं। समझ में आया? देखो यहां पर और कुछ इन्होंने थोड़ा सा कैलकुलेशन किया हुआ है। इन्होंने कहा है कि एक बात आपको याद रहे कि जो स्पीड ऑफ लाइट है, जो स्पीड ऑफ लाइट है, मतलब अगर लाइट कहीं से निकल रही है ना, तो वो आपको पता है कितनी है, एक सेकेंड में जो लाइट है वो 3
हंड्रेड थाउजेंड किलोमीटर जा सकती है। वन सेकेंड में थ्री हंड्रेड थाउजेंड किलोमीटर जा सकती है। अगर इस हिसाब से हम जोड़ें तो लाइट हमारा एक मिनट में कितना जाना चाहिए? एक मिनट में सिक्सटी सेकेंड होते हैं तो सिक्सटी मल्टीप्लाई बाई थ्री हंड्रेड थाउजेंड। अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे ना तो एक करोड़ अस्सी लाख के बराबर कुछ आएगा। एक करोड़ अस्सी लाख, समझ लो कितना बड़ा ये हमारा अमाउंट है। तो भाई एक मिनट में लाइट इतने किलोमीटर चलती है, एक करोड़ अस्सी लाख किलोमीटर लाइट हमारा एक मिनट में चलता है। अब अगर हमें फाइंड करना हुआ कि अर्थ से सन के बीच की डिस्टेंस कितनी है और कितने मिनट में लाइट यहां तक ट्रेवल करेगी, तो हम ये सिंपली कर सकते हैं कि टाइम, टाइम कितना लगेगा, टाइम इक्वल टू आपको पता है डिस्टेंस, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। आपको ये फॉर्मूला पता है कि नहीं? टाइम अगर हमें निकालना हुआ कि सन से अर्थ पे लाइट पहुंचने में कितना मिनट लगता है, तो टाइम निकाल लो तुम डिस्टेंस अपॉन स्पीड करके। डिस्टेंस कितनी है, डिस्टेंस कितनी है मेरी जान, डिस्टेंस है हमारा अर्थ और सन का लगभग लगभग 150 मिलियन किलोमीटर दूर है ना सन, 150 मिलियन किलोमीटर सन हमारा दूर है। अगर इसको डिवाइड करेंगे हम स्पीड ऑफ लाइट से, तो एक मिनट में लाइट कितना चलती है, एक करोड़ अस्सी लाख किलोमीटर चलती है एक मिनट में। गॉट इट? तो अगर हम इसको डिवाइड करेंगे बेटा तो कट के ना एट लाइट मिनट्स आएगा, मतलब आठ मिनट में जो सन की लाइट है वो अर्थ तक पहुंच जाती है। लेकिन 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 स्टार्स से यही लाइट अर्थ तक पहुंचने में 4.3 लाइट ईयर्स लग जाते हैं। मिनट छोड़ो, घंटे छोड़ो मेरे भाई, सन से अर्थ पर लाइट पहुंचने में केवल एट लाइट मिनट्स लगता है, केवल एट लाइट मिनट्स। लेकिन वहीं पर जो हमारे स्टार है वहां से अगर अर्थ पे लाइट पड़ती है तो भाई चार साल बाद स्टार की लाइट हमारे अर्थ पर पड़ती है। समझ रहे हो कितना अजूबा है यार। यस एग्जैक्टली। चलो आगे देख लेते हैं क्या है। ओके, अब यहां पर देखो पहली हमसे कुछ पूछ रही है। पहली पूछ रही है कि भैया, मैंने बोला बोलो पहली, बोल रही है कि भैया अगर लाइट स्टार्स से हमारे अर्थ तक आने में सालों लग जाते हैं, आपने बताया कि एक स्टार से हमारे अर्थ पर लाइट आने में 4.3 लाइट ईयर्स लग जाते हैं, तो भैया मैं सोच रही थी कि क्या हम लोग पास्ट में हैं क्या? क्यों? क्योंकि जो आज की रात जो स्टार से लाइट चलेगी वो तो चार साल बाद हमारे अर्थ पर पहुंचेगी ना, इसका मतलब हम तो, तो हम तो पास्ट में देख रहे हैं। बिल्कुल सही बेटा, एक्चुअली में जब स्टार से लाइट आती है ना तो आप आज की रात की स्टार की लाइट नहीं देख रहे हो, बल्कि चार साल पहले स्टार ने जो लाइट अर्थ पर भेजा था ना, वो अब हमारे अर्थ पर पहुंचा है और तब हम इंसान 4 साल बाद इस स्टार की लाइट को अर्थ पर देख पाते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब हम लोग पास्ट में देखते हैं। यस, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमेना है कि हम लोग ना स्टार्स की लाइट को थोड़ा पीछे जाकर देखते हैं। जैसे अभी आप हो ना, अभी आप आज रात जब स्टार्स की लाइट को आसमान में देखोगे ना तो आपको लगेगा कि यार स्टार तो चमक रही है, डायरेक्ट लाइट एक मिनट में हमारे आंखों तक पहुंच जा रही है। लेकिन ऐसा नहीं है बेटा। होता क्या है कि ये स्टार्स हमारे अर्थ पर 4.3 लाइट ईयर्स पहले ही ये लाइट भेज चुके हैं, तब जाकर ये लाइट हमारे अर्थ पर आज दिखाई दे रहा है। और आज वाली जो स्टार की लाइट है वो अगले 4 साल बाद दिखाई देगी। समझ रहे हो कि नहीं? मतलब क्या है? मतलब हम पास्ट में जी रहे हैं। ठीक है, अब टकलू बूझो यहां पर, इसको भी कोई प्रॉब्लम है। ये कह रहा है कि भैया, मैंने बोला बोलो बूझो, बोल रहा है कि आई वांट टू नो, मैं जानना चाहता हूं कि why we do not see the stars during the day. बूझो कह रहा है कि भैया रात में तो तारे हमें दिखाई देते हैं, लेकिन दिन में क्यों नहीं दिखाई देते? तो सिंपल सी बात है मेरी जान कि दिन में ना सन, सन हमारा इतना बड़ा स्टार है, इसके पास इतनी लाइट है कि जो छोटे-छोटे स्टार्स होते हैं ना उनकी लाइट का पता ही नहीं चलता दिन में। हमारे डे में सनलाइट के आगे जो छोटे-छोटे स्टार्स की लाइट है वो इतने ज्यादा दूर हैं कि उनकी लाइट पता ही नहीं चलती। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं? बिल्कुल सही, समझ में आ गया होगा। चलो देखते हैं और आगे क्या है। इन्होंने कहा है, इन्होंने कहा है कि अगर हम सचमुच की बात करें ना तो इनफैक्ट जो स्टार्स होते हैं वो हमारी स्काई में दिन के टाइम भी मौजूद होते हैं, लेकिन वो दिखते नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारी जो सनलाइट होती है, जो सन से लाइट आती है, वो बहुत ज्यादा चमकदार होती है, इसीलिए दिन में हमें स्टार्स दिखाई नहीं देते हैं। स्टार्स तो आसमान में 24 घंटे प्रेजेंट होते हैं, लेकिन दिन में सनलाइट की वजह से हमें दिखाई नहीं देते। रात में ऐसी कोई बड़ी लाइट होती नहीं है, इसलिए हमें ये स्टार्स चमकते हुए दिखाई देते हैं। समझ में आया मेरी जान? आगे चलते देखते हैं इन्होंने और क्या कहा। इन्होंने कहा है कि भैया ऑब्जर्व सम प्रोमिनेंट स्टार और a group of stars in the sky for about 2 hours और मोर। आपको कहा गया है ना कि देखो जो आपके आसमान में जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टार है, जो बहुत ज्यादा चमकता है, उसको तुम ध्यान से लगभग 2 घंटे या 2 घंटे से ज्यादा लगातार उस स्टार को देखोगे ना, तो तुम क्या देखोगे, तुम क्या पाओगे? तुम पाओगे भैया कि ये जो स्टार्स हैं ना वो अपना पोजीशन चेंज कर रही हैं। ऐसा लगेगा आपको। यहां पर तो क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या आपको ऐसा लग रहा है कि जो स्टार आप पिछले 2 घंटे से देख रहे हो वो अपनी पोजीशन को चेंज कर दिया है?
बिल्कुल ऐसा ही लगेगा आपको। आप कोई भी आसमान में कोई भी स्टार देखो, जब आप उसे एक दो घंटा लगातार देखते हो ना, आपको लगेगा कि ये जो स्टार है हमारा वो इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन में पहुंच जा रहा है, मतलब ईस्ट डायरेक्शन से वेस्ट डायरेक्शन में हमारा ये स्टार मूव कर जा रहा है। अब ऐसा क्यों होता है, चलो मैं बताता हूं। देखो यहां पर यही लिखा गया है कि तुम देखोगे ना कि धीरे-धीरे जो हमारे स्टार्स हैं ना वो क्या होते हैं, वो हमारा ईस्ट डायरेक्शन से वेस्ट डायरेक्शन में मूव करते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि a star which rises in the east in the evening sets in the west in the early morning. सीधा सीधा कहा गया है कि जब भी रात होती है ना तो हमारा जो स्टार होता है वो ईस्ट डायरेक्शन से निकलता है और जब मॉर्निंग हो जाती है तो ये स्टार पूरा आसमान घूम के वेस्ट डायरेक्शन में सेट हो जाता है। जैसे हमारा सन भी क्या होता है, ईस्ट से निकलता है और वेस्ट में डूब जाता है, बिल्कुल ऐसे ही जितने भी स्टार्स हैं सब ईस्ट से निकलते हैं और वेस्ट में जाकर सेट हो जाते हैं, डूब जाते हैं। समझ में आया? अब आपके दिमाग में एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आ रहा होगा कि भैया ये स्टार्स मूव क्यों करते हैं, क्यों ये स्टार्स ईस्ट डायरेक्शन से वेस्ट डायरेक्शन में जाते हैं, ऐसा क्यों होता है भैया? तो चलो मैं तुम्हें बताता हूं कि मेरी जान ऐसा क्यों होता है। इसके लिए आपको करनी पड़ेगी एक एक्टिविटी। कौन सी एक्टिविटी है? Stand in the centre of a big room and start rotating. In which direction will the objects in the room appear to move? अब देखो एक बहुत ही सिंपल सा एक्टिविटी आपको करना है। एक बड़े से रूम में खड़े हो जाओ, ठीक है, और गोल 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 उस रूम में जहां पर आप खड़े हो वहीं पर गोल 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 घूमो। देखोगे ना आप कि आप जिस डायरेक्शन में गोल गोल घूम रहे हो, जैसे आप हो ये, आप ये हो, आप फॉर एग्जाम्पल इधर से इस डायरेक्शन में रोटेट कर रहे हो, आपको लगेगा ना कि जो आपके रूम की जितनी भी चीजें रखी है ना वो इधर से इधर जस्ट अपोजिट मूव हो रही हैं। जैसे ये तो बहुत ही सिंपल सी एक्टिविटी है, आप इसे अपने घर पर भी कर सकते हो। देखो पहेली को याद आया कि जब कभी पहेली ट्रेन में ट्रैवल करती है, जब कभी आप भी कभी ट्रेन में ट्रैवल करते हो ना, तो आप में, आपने देखा होगा कि बाहर की जितनी भी चीजें हैं, चाहे वो पेड़ हो गई और खिड़की के बाहर की जो बिल्डिंग होती है, अगर हमारी ट्रेन आगे जा रही है तो आप देखोगे कि ये पेड़ पौधे, ये बिल्डिंग बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में, बिल्कुल पीछे वाली डायरेक्शन में जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही होता है स्टार्स, सन, मून के साथ। होता क्या है कि जो हमारा अर्थ है ना, हमारा जो अर्थ है वो वेस्ट डायरेक्शन से, किस डायरेक्शन से याद रखना, हमारा जो अर्थ है वेस्ट डायरेक्शन से
ईस्ट डायरेक्शन में मूव करता है, वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में मूव करता है, और इसी वजह से हम अर्थ पर रहने वाले लोगों को जितनी भी चीजें दिखती हैं ना, वो अर्थ से वेस्ट, सॉरी ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में जाते हुए दिखती हैं, बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में जाते हुए दिखती हैं। चाहे वो स्टार्स हो गया, चाहे वो सन हो गया या वो मून हो गया, अर्थ हमारा वेस्ट टू ईस्ट चलता है, इसीलिए हम अर्थ पे रहने वालों को ईस्ट से वेस्ट सारी चीजें पीछे जाते हुए दिखाई देती हैं। अब समझ में आया कि हमारा स्टार ईस्ट से क्यों निकलता है और वेस्ट में सेट क्यों होता है। अभी आपको यह भी पता चल गया होगा कि हमारा जो सन है वो ईस्ट से निकलकर वेस्ट डायरेक्शन में क्यों जाता है। क्यों? क्योंकि अर्थ इसके जस्ट अपोजिट चलती है। देखो यहां पर लिखा भी गया है कि if the stars appear to move from east to west, इसका मतलब है अर्थ हमारा वेस्ट टू ईस्ट चलता होगा। बिल्कुल सही बेटा, जैसे आप किसी कार में बैठे हो, जैसे आप किसी कार में बैठे हो, अगर आपकी कार आगे चल रही है तो आप जो अपने अगल-बगल पेड़ देखोगे ना, आप देखोगे ये पेड़ और ये बिल्डिंग्स पीछे जा रही हैं, आपको लगेगा ऐसा ये पेड़ ये बिल्डिंग सब पीछे जा रही है। बिल्कुल ऐसे ही जब अर्थ हमारा इधर ईस्ट डायरेक्शन है और इधर वेस्ट डायरेक्शन है, ठीक है, तो जब अर्थ हमारा वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट डायरेक्शन में रोटेट करता है ना, तो अर्थ के ऊपर की जितनी भी चीजें हैं, चाहे वो हमारा स्टार हो गया, चाहे वो सन हो गया, चाहे वो मून हो गया ना, वो आपको लगेगा कि ये जितनी भी चीजें हैं ना, अगर अर्थ हमारा इधर से इधर जा रहा है तो इतनी ये जो ये, ये वाली चीजें हैं ना, स्टार सन मून, वो इधर से इधर जस्ट अपोजिट जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर हम आगे की दिशा में जाते हैं तो अगल-बगल की जितनी चीजें होती हैं वो पीछे की दिशा में जाती हैं। बिल्कुल ऐसे ही जब हमारा अर्थ वेस्ट टू ईस्ट जाएगा तो बाकी जितने भी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स हमारे आसमान में पाए जाते हैं वो ईस्ट टू वेस्ट जाएंगे। ठीक है, ये थोड़ा टेक्निकल सा था, थोड़ा टाइम लगा, बट आई होप आपने समझ लिया होगा। ओके, आगे देख लेते हैं। ये बूझो बड़ा खुश है। क्यों खुश है? क्योंकि आपको भी पता है कि जो सन होता है हमारा ना, वो ईस्ट डायरेक्शन से निकलता है और वेस्ट डायरेक्शन में जाके सेट हो जाता है, डूब जाता है। अब ये जो सन है वो ईस्ट टू वेस्ट क्यों रोटेट करता है? क्योंकि जो धरती है हमारी, जहां से हम इस सन को देख रहे हैं, वो वेस्ट टू ईस्ट मतलब बिल्कुल अपोजिट रोटेट करती है हमारी अर्थ, इसलिए हमें लगता है कि सन हमसे पीछे जा रहा है, मतलब ईस्ट टू वेस्ट उल्टे डायरेक्शन में मूव कर रहा है। ऐसे ही स्टार्स भी ईस्ट टू वेस्ट मूव करते हैं, मून भी ईस्ट टू वेस्ट मूव करता है, सन भी ईस्ट टू वेस्ट मूव करते हैं, ऐसा हमें लगता है। क्यों? क्योंकि अर्थ हमारा वेस्ट टू
ईस्ट जाता है, इसलिए बाकी चीजें एकदम अपोजिट, एकदम उल्टी, ईस्ट टू वेस्ट जाती हैं। समझ में आया? आई होप आप कंफ्यूज नहीं हुए होंगे। गॉट इट। चलो अब आगे देखते हैं। अब पहेली पूछ रही है कि भैया मैंने बोला बोलो पहेली, बोल रही है कि मेरे दादाजी ने मुझे बताया है कि हमारे आसमान में एक ऐसा भी स्टार होता है, हमारे स्काई में एक ऐसा भी स्टार होता है जो बिल्कुल भी मूव नहीं करता। जैसे देखो आपके अर्थ से जितने भी स्टार आपको दिखते हैं ना, वो ईस्ट डायरेक्शन से वेस्ट डायरेक्शन में मूव करते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया, जैसे सन हो गया, सन हमारा एक ऐसा स्टार है जो ईस्ट से निकलता है, वेस्ट डायरेक्शन में जाके डूब जाता है। लेकिन पहेली के दादा ने इनको बताया कि बेटा आसमान में एक ऐसा भी स्टार होता है ना जो बिल्कुल मूव नहीं करता, जो जहां पर है वो वहीं पर रहता है। उस स्टार का नाम क्या है? उस स्टार का नाम है पोल स्टार। अब ये स्टार मूव क्यों नहीं करता, इसके लिए आपको करनी पड़ेगी एक्टिविटी नंबर 17.5, और ये एक्टिविटी थी थोड़ी सी इजी, इसलिए मैंने प्रैक्टिकली करवा दिया। लेट्स सी यार।
हाय एवरीवन, अभी आप पूछोगे कि भैया आप अम्ब्रेला क्यों दिखा रहे हो हमें, तो this is for your activity. बेटा मैं आपको साइंस की एक एक्टिविटी एक्सप्लेन करने वाला हूं। इस एक्टिविटी में हम देखेंगे कि जो हमारे स्काई में एक ऐसा स्टार होता है जो मूव ही नहीं करता, जो बिल्कुल भी कहीं भी मूव नहीं करता है, उसको हम पोल स्टार का नाम देते हैं। क्या कहते हैं? पोल स्टार का नाम देते हैं। अभी जस्ट हमने पढ़ा, ठीक है। अब देखो, अब ये पोल स्टार मूव क्यों नहीं करता, ये पोल स्टार मूव क्यों नहीं करता, बल्कि बाकी जो स्टार्स हैं वो सभी मूव करते हैं। आज की इस एक्टिविटी में हम यही देखेंगे। देखो जस्ट सपोज कर लो ये जो डंडा है ना, ये जो डंडा लगा है ना, ये अर्थ का एक्सिस है। ऐसा मान लो कि ये अर्थ का एक्सिस है। एक्सिस का मतलब क्या होता है? जिस एक्सिस पर अर्थ ऐसे ऐसे रोटेट करती है, जिस डंडे पर अर्थ रोटेट करती है ना, उसको हम एक्सिस कहते हैं, ठीक है। तो समझ लो ये हमारा अर्थ है, ये ऐसे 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 रोटेट कर रहा। तो भाई जब अर्थ रोटेट कर रहा है तो अर्थ के बाहर ये देख लो जो स्टार्स लगे हुए हैं, ये भी रोटेट करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल रोटेट करेंगे, ठीक है। जैसे रोटेट कर रहे हैं ये रोटेट करेंगे। बट आपको एक स्टार ऐसा भी दिख रहा होगा जो कब से उसी पोजीशन पर है। जैसे देखो ये वाला स्टार देखो, ये वाला, ये देखो ये नीचे आ जा रहा है, ये देखो अपना पोजीशन चेंज कर लिया, बट ये स्टार जैसे है वैसे का वैसा ही है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है? ये देखो ये स्टार अपना पोजीशन चेंज नहीं कर रहा, बाकी जितने स्टार हैं वो अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि this is our pole star. ये एक ऐसा स्टार है जो अर्थ के डंडे पर पाया जाता है, एकदम मिडिल पर। तो अर्थ हमारी अगर मूव भी करती है ना, तो ये स्टार मूव नहीं करता, इसलिए इसका नाम पोल स्टार है। और ये पूरे आसमान में इकलौता एक स्टार है जो मूव नहीं करता।
समझ में आया? Let's read further बेटा। Okay, let's move to our next topic. Our next topic is topic number 17.3 constellations. बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले ये जानो कि कॉन्स्टेलेशन का मतलब होता क्या है। कॉन्स्टेलेशन सिंपल सी चीज होती है कि group of star is known as constellations. Group of stars is known as constellations. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, अगर आप आसमान में बहुत सारे स्टार्स को इकट्ठा कहीं एक जगह देखते हो, समझ जाना वहां पर कॉन्स्टेलेशन बन गया है। अब देखो, आज तक हम इंसानों ने ना केवल चार तरीके के कॉन्स्टेलेशंस आसमान में देखे हैं, ठीक है। ये फिगर देख पा रहे हो आप, ये पहला वाला फिगर उर्सा मेजर कहते हैं, ये, ये भी एक तरीके का कॉन्स्टेलेशन है, ये भी एक तरीके का कॉन्स्टेलेशन है। ये चारों अलग-अलग कॉन्स्टेलेशन है, इनका अलग-अलग नाम है, इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, बट पहले कॉन्स्टेलेशन के बारे में समझ लो। कॉन्स्टेलेशन होता क्या है? तुम आसमान में लगातार कुछ समय तक देखो, तुम्हें क्या दिखेगा? Can you see some stars? क्या तुम कुछ ऐसे स्टार्स को देख पा रहे हो जो ग्रुप बना रहे हैं? तुम कुछ ऐसे स्टार्स को देख पा रहे हो जो ग्रुप बना रहे हैं, और ऐसा वैसा ग्रुप नहीं, उस ग्रुप से कोई ना कोई शेप बन रहा है। जैसे देखो, पहला, पहला जो है वो भी एक शेप बन रहा है, कुछ ऐसा शेप बन रहा है कि नहीं, ठीक है, कुछ ऐसा शेप बन रहा है। हाँ, हमारे घर में जो कड़छी यूज होती है ना चटनी निकालने के लिए या पूड़ी छानने के लिए, ऐसा होता है कड़छी ना, बिल्कुल कुछ उसी तरीके का ये उर्सा मेजर जो पहला कॉन्स्टेलेशन है, बिल्कुल कुछ करछी की तरीके का दिखाई देता है। तो भाई ऐसे ग्रुप ऑफ स्टार्स जिनका शेप हम जानते हो, पहचानते हो, ऐसे ग्रुप ऑफ स्टार्स को हम कॉन्स्टेलेशन कहते हैं। देखो एग्जैक्ट डेफिनेशन यहां दी गई है कि the stars forming a group that has a recognisable shape. ऐसे ग्रुप ऑफ स्टार्स जो कि कोई ऐसा शेप बनाए जो कि हम जानते पहचानते हो, ऐसे ग्रुप ऑफ स्टार्स जो कि ऐसे शेप को बनाए जिस शेप को हम जानते हो पहचानते हो, ऐसे ग्रुप ऑफ स्टार्स को हम कॉन्स्टेलेशन का नाम देते हैं। समझ में आया? बहुत ही सिंपल था, आई थिंक इसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। देखो कॉन्स्टेलेशन के बारे में यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज दी गई है। ये जो कॉन्स्टेलेशन वर्ड था ना, ये सबसे पहले एंशिएंट पीपल लोगों ने यूज करना स्टार्ट किया। क्यों? क्योंकि जब एंशिएंट पीपल ने ना स्काई में देखा, आसमान में जब पुराने जमाने के लोगों ने देखा ना, तो उन्हें ग्रुप ऑफ स्टार्स दिखा, उन्हें स्टार्स का एक ऐसा ग्रुप ब-, दिखा जो अलग-अलग शेप बना रहा है। उन्होंने देखा कि the shapes of constellation resemble objects familiar to those people. अब ये जो पुराने जमाने के लोग थे ना, इन्होंने जब आसमान में लगातार ध्यान से देखा ना, तो इन्हें लगा कि ये जो स्टार्स हैं, ये जो तारे हैं आसमान में, ये कुछ स्टार्स ऐसे भी हैं जो मिलकर अलग-अलग शेप बना रहे हैं। और ये शेप जो है ना, ये पुराने जमाने के लोग पहचानते थे, क्योंकि उनके घर में ना जो आसमान में शेप बन रहा है उसी शेप की कई सारी चीजें वो खुद भी यूज करते थे घर में। जैसे देखो, जैसे जो उर्सा मेजर है, उर्सा मेजर एक ऐसा कॉन्स्टेलेशन है जो लैडल की तरीके से दिखाई देता है। लैडल मतलब समझ रहे हो, लैडल मतलब एक ऐसा हैंडल के तरीके का होता है, यहाँ पर कटोरी लगी होती है, चटनी परोसने के काम में आती है या कहीं-कहीं पानी भी पीने के काम में आती है, तो इसको लैडल कहते हैं। तो भाई उर्सा मेजर इस शेप का होता है, लैडल शेप का होता है, ठीक है। तो ये आई थिंक ये भी आप समझ गए होंगे। देखो you can easily identify some constellations in the night sky. अगर तुम ध्यान से देखते हो ना खुले आसमान में रात को, तो तुम्हें आसानी से ये कॉन्स्टेलेशंस दिख जाएँगे। लेकिन इसके लिए तुम्हें ये पता होना चाहिए कि पर्टिकुलर कॉन्स्टेलेशन दिखता कैसे है। अरे भाई, अगर तुम गए कोई मूवी देखने, कोई तुम पिक्चर देखने गए, तुम्हें हीरो का नाम ही नहीं पता है तो तुम्हें कैसे पता चलेगा ये हीरो कौन है? बिल्कुल ऐसे ही जब तुम्हें कॉन्स्टेलेशन का नाम नहीं पता है, कॉन्स्टेलेशन कैसा दिखता है ये नहीं पता है, तो तुम कैसे पहचानोगे? इसलिए हमें ये जानना है कि कॉन्स्टेलेशन, अलग-अलग कॉन्स्टेलेशन दिखते कैसे हैं। देखो टोटल 4 कॉन्स्टेलेशन होते हैं और इन चारों कॉन्स्टेलेशन के बारे में हम पढ़ेंगे। Got it? लेकिन इसके पहले हमें यह पता होना चाहिए कि कॉन्स्टेलेशन दिखता कैसे है और हमें रात के अंधेरे में ये कॉन्स्टेलेशन किस हिस्से में दिखेगा। मतलब आसमान इतना बड़ा है, आसमान के किस हिस्से में हमें ये कॉन्स्टेलेशन दिखेगा और ये कॉन्स्टेलेशन दिखता कैसे है। अगर यही दोनों चीज हमें पता हो जाए ना, तो हम आसानी से कॉन्स्टेलेशन को पहचान सकते हैं। चलो अब हम यहां से पढ़ेंगे अलग-अलग कॉन्स्टेलेशंस के बारे में। चलो देखते हैं यार।
Okay, so our very first constellation, देखो अभी जो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा वो प्रेजेंटेशन पर पढ़ाऊंगा, सारी चीजें NCERT की ही हैं, बस थोड़ा सा हमने एक्स्ट्रा फिगर, एक्स्ट्रा इमेजेस दिखाने के लिए आपको प्रेजेंटेशन पर दिखा रहा हूं। बाकी जो बुक है, ये जो वर्ड है, ये एक एक वर्ड NCERT की है। गॉट इट? सो हमारा सबसे पहला कॉन्स्टेलेशन आता है उर्सा मेजर। एक एक करके देखते चलेंगे। उर्सा मेजर क्या है? One of the most famous constellation which you can see during summer time in the early part of the night is Ursa Major. देखो उर्सा मेजर के बारे में दो तीन च-, चीजें मैं आपको बता देता हूं। ये बहुत ही फेमस कॉन्स्टेलेशन है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, अगर तुम 9 बजे रात को, 9 बजे रात को या 10 बजे रात को, तुम गर्मियों की रात को 9-10 बजे अगर आसमान में देखते हो ना, तो आपको कुछ ऐसा शेप दिखाई देता है, स्टार्स मिलकर कुछ ऐसा शेप बनाते हैं।
बस इसी शेप को हम उर्सा मेजर का नाम देते हैं। आपको पता है कॉन्स्टेलेशन का मतलब होता है ग्रुप ऑफ स्टार्स, ठीक है। तो आप जब 9-10 बजे रात को, गर्मियों की रात को जब 9-10 बजे आसमान में ध्यान से देखोगे ना, तुम्हें ये उर्सा मेजर जो कॉन्स्टेलेशन है वो दिखाई देगा। It is also known as the Big Dipper, the Great Bear and the Saptarshi. इस पर्टिकुलर कॉन्स्टेलेशन का हम तीन नाम देते हैं। सबसे पहले तो इसको हम बोलते हैं कि भाई उर्सा मेजर का एक नाम है बिग डीपर, ठीक है। बिग डीपर क्यों कहते हैं? क्योंकि ये आसानी से हमें आसमान में दिख जाता है। दूसरा इसका नाम है great bear. Great bear, great bear क्यों नाम है? क्योंकि देख रहे हो उर्सा मेजर के अगल-बगल जो भी स्टार्स है ना, वो भालू जैसा शेप बनाते हैं, इसलिए इसका नाम ग्रेट बियर भी है। और साथ-साथ में उर्सा मेजर का नाम एक और है, क्या है? सप्तर्षि। तो भैया ये तीन नाम है उर्सा मेजर कॉन्स्टेलेशन के, ठीक है। उर्सा मेजर हमें कब दिखाई देता है? 9 बजे से 10 बजे रात में, समर, गर्मियों के मौसम में, ठीक है, समझ गए। अब देखो यहां पर और बताया गया है कि there are 7 prominent stars in this constellation. ये जो उर्सा मेजर कॉन्स्टेलेशन है ना, इसमें 7 स्टार्स पाए जाते हैं। देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 स्टार्स पाए जाते हैं इन सातों स्टार्स में से, ठीक है। जो 3 स्टार्स होते हैं वो हैंडल पर लगे होते हैं और 4 स्टार्स बाउल पर लगे होते हैं। हैंडल देख रहे हो, ये इसको हम हैंडल कहते हैं। हैंडल पे आपको 3 स्टार देखने को मिलेंगे। ये जो कटोरी है, ये जो बाउल है, यहां पर आपको 4 स्टार्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, समझ में आया। अब देखो जो उर्सा मेजर का शेप होता है ना, वो कुछ लैडल की तरीके से होता है। लैडल का मतलब समझ रहे हो, मैंने आपको 2-3 बार बताया कि मम्मी हमारी एक करछी यूज करती हैं, एक आप बोल सकते हो एक बर्तन तरीके का होता है जिसमें पानी पलटने के काम में आता है या चटनी उटनी परोसने के काम में आता है, उसको हम लैडल कहते हैं। तो ये जो हमारा उर्सा मेजर है वो लैडल के शेप का हमें दिखता है और साथ-साथ हमें क्वेश्चन मार्क के शेप का भी दिखता है। ये देखो क्वेश्चन मार्क दिख रहा है कि नहीं, ये, ये क्वेश्चन मार्क दिख रहा है कि नहीं, बिल्कुल ठीक है। तो this is all about Ursa Major. चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, लोकेटिंग पोल स्टार। देखो उर्सा मेजर जहां हमें दिखता है ना, ये देखो ये बन गया कि नहीं उर्सा मेजर, ये देख रहे हो ये उर्सा मेजर बन गया है हमें। जहां भी हमें उर्सा मेजर दिखाई दे, जहां भी हमें उर्सा मेजर दिखाई दे, समझ जाना पोल स्टार। पोल स्टार कैसे, किसे कहते हैं? Star that does not move, star that doesn't move. Pole star एक ऐसा स्टार होता है जो आसमान से हिलता डुलता नहीं है, जहां पर है वहीं पर रहता है। बाकी स्टार्स ईस्ट डायरेक्शन से वेस्ट डायरेक्शन में मूव करते हैं, लेकिन पोल स्टार मूव नहीं करता। तो इस पर्टिकुलर एक्टिविटी में यही आपको दिखाया गया है कि आप उर्सा मेजर अगर आसमान में देखते हो तो उर्सा मेजर को देखकर आप पोल स्टार का पता कैसे लगा सकते हो, कैसे लगा सकते हो। इस एक्टिविटी में बहुत ही सिंपली बताया गया है कि जो उर्सा मेजर का ये आखिरी दो स्टार दिखता है ना आपको, ये आखिरी दो स्टार देख रहे हो आप, इस स्टार के जब तुम एकदम सीधे देखोगे ना, एक आपको बहुत ही चमकदार स्टार दिखेगा, वही स्टार पोल स्टार होता है। ठीक है, तो इस एक्टिविटी में हमें पोल स्टार का पता लगाना था। पोल स्टार आपको कहां दिखेगा? जो उर्सा मेजर का आखिरी दो स्टार होता है ना, उस स्टार के एकदम सामने तुम देखोगे तो एक चमकदार तारा तुम्हें दिखेगा, वही तारा पोल स्टार कहलाता है। ठीक है, पोल स्टार की क्वालिटी क्या है? पोल स्टार कभी भी मूव नहीं करता, जहां पर है वो हमेशा वहीं पर रहता है। ओके, सो हमारा जो सेकंड इंपॉर्टेंट कॉन्स्टेलेशन है उसका नाम है ओरियन। अभी ओरियन क्या है भैया? Orion is also well known constellation that can be seen during winter in the late evenings. सबसे पहले ये जानो कि आप ओरियन को देख कहां पर सकते हो? ठंडियों की रात में, ठंडियों की मौसम में विंटर नाइट को आप अगर 7 बजे से 8 बजे के बीच में देखते हो ना, तो ये आपको ओरियन कॉन्स्टेलेशन दिख जाएगा। It is the most magnificent constellation in the sky. ये हमारे पूरे आसमान का सबसे प्रिटी, सबसे प्यारा कॉन्स्टेलेशन है। इस कॉन्स्टेलेशन में 7 और 8 ब्राइट स्टार्स होते हैं। देखो, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 स्टार्स हैं कि नहीं है इस कॉन्स्टेलेशन में। अब ये जो 3 मिडिल के स्टार्स है ना, ये देख रहे हो, 3 मिडिल के स्टार्स, 1 2 3, ये क्या है? ये क्या है? The 3 middle stars represent the belt of the hunter. ये देख रहे हो, हंटर, ये जो शिकारी है इसने बेल्ट पहना हुआ है ना, इस बेल्ट को दिखाने के लिए ये 3 स्टार्स एक लाइन में अरेंज हो चुके हैं। और इस बेल्ट के बाद जो और 4 स्टार्स है, ये देखो नीचे देखो, 1 2 3 4, 4 स्टार्स है ना, ये क्वाड्रिलेटरल बनाते हैं। क्वाड्रिलेटरल मतलब पता है, ऐसा कोई शेप जिसकी 4 साइड्स हो उसको हम क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। तो ये देख रहे हो, एक साइड, रुको मैं क्लियर कर देता हूं फिर मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो, first side, second side, third side and fourth side. मतलब क्या है? मतलब जो मिडिल का 3 स्टार है वो बेल्ट को रिप्रेजेंट करता है, और जो नीचे का 4 स्टार है वो क्वाड्रिलेटरल को बनाता है।
क्वाड्रिलेटरल को बनाता है। ठीक है, यहां तक समझ में आया। द स्टार सीरियस, अब यहां तक तो ओरियन के बारे में था, हमने ओरियन के बारे में यहां तक पढ़ा। अब देखो एक और अजूबा चीज मैं आपको बताऊं, क्या अजूबा चीज है? हमारे आसमान में जो सबसे ज्यादा चमकदार तारा होता है ना, वो सीरियस होता है। सीरियस ब्राइटेस्ट स्टार होता है हमारे आसमान का, ब्राइटेस्ट स्टार, सबसे चमकदार तारा। तो सीरियस के बारे में बताया गया है कि हम इस ओरियन कॉन्स्टेलेशन की मदद से ना सीरियस तारे को ढूंढ सकते हैं। कैसे ढूंढ सकते हैं? The star Sirius which is the brightest star in the sky. ये जो सीरियस स्टार है ये सबसे चमकदार तारा होता है हमारे आसमान में, और ये कहां लोकेटेड होता है? ओरियन के पास में ही। ये जो ओरियन कॉन्स्टेलेशन है ना, इसके पास में ही कहीं सीरियस तारा होता है। आप कैसे पहचानोगे सीरियस तारे को? देखो इमेजिन करो कि एक straight line passing through the three middle stars of the Orion. देखो तुम इमेजिन कर लो ना कि कोई ये जो बेल्ट है, इस बेल्ट से कोई सीधी लाइन आई है, कोई सीधी लाइन इस बेल्ट से खींची गई है, इमेजिन कर लो। इसी सीधी लाइन पर तुम एक सबसे चमकदार तारा देखोगे, उस तारे का नाम क्या है? सीरियस स्टार नाम है। तो अब तुमने पहचान लिया कि सीरियस स्टार को कैसे पहचानते हैं। बिल्कुल, अगर तुम कॉन्स्टेलेशन देखो, अगर तुम ओरियन कॉन्स्टेलेशन को आसमान में देखते हो ना, तो जो बीच वाला तीन स्टार होता है, इस तीन स्टार के एकदम सामने एकदम स्ट्रेट लाइन में तुमको एक चमकदार तारा दिखेगा। ये स्टार सीरियस स्टार कहलाता है। समझ में आया? तो this is all about Orion. चलो चलते हैं अपने थर्ड थर्ड कॉन्स्टेलेशन की तरफ और देखते हैं हमारा थर्ड कॉन्स्टेलेशन कौन सा है, कैसोपियो। ये जो हमारा कॉन्स्टेलेशन है ना, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्स्टेलेशन है। मतलब आप आम आमतौर पर जनरली इस कॉन्स्टेलेशन को देख सकते हो आसमान में। ये कहां पर दिखता है? नॉर्दर्न स्काई में। आपको पता है हमारे फोर डायरेक्शंस होते हैं, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ। तो जो नॉर्दर्न स्काई है, जो हमारे आसमान का नॉर्दर्न हिस्सा है, उत्तरी हिस्सा है ना, वहां पर तुम कैसोपियो कॉन्स्टेलेशन को देख सकते हो। ये कब दिखेगा? It is visible during winter in the early part of the night. ये लगभग आपको 9 से 10 बजे रात को दिख जाएगा। कब? ओरियन तारे की तरह ये भी आपको ठंडियों में ही दिखेगा। समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं है? It looks like a distorted letter W और एम। ये देख रहे हो, ये जो हमारा ओरियन तारा दिखता है ना, ये डब्ल्यू की तरह दिखता है। अगर उल्टा देखें तो डब्ल्यू की तरह, इधर से देखें तो एम की तरह। ठीक है, तो ये रहा हमारा कैसोपियो। अब लियो मेजर, लियो मेजर क्या है? लियो मेजर हमारा चौथा और आखिरी कॉन्स्टेलेशन है जो आज तक इंसानों ने देखा है।
ये लियो मेजर जो कॉन्स्टेलेशन है ना, ये भी नॉर्दर्न स्काई में पाया जाता है। मैंने आपको बताया कि हमारे स्काई में चार साइड्स होते हैं, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ, ठीक है। तो हमारा स्काई का जो नॉर्दर्न हिस्सा है, जो इधर वाला हिस्सा है, वहां पर ये आपको लियो मेजर कॉन्स्टेलेशन देखने को मिल जाएगा। अब इसके बारे में खासियत क्या है, ये one of the largest, one of the largest constellation है, one of the largest constellation है ये। हमारे आसमान में देखे जाने वाला सबसे बड़ा ग्रुप ऑफ स्टार्स कौन सा है? चौथा वाला लियो मेजर। ये जो लियो मेजर, ये जो नाम है ना, ये एक कनाडा का बहुत ही बहादुर सोल्जर था, उसके नाम पर रखा गया है। लियो का मतलब क्या होता है? लियो का मतलब होता है लॉयन, ठीक है। ये देख रहे हो, ये लॉयन का शेप का दिखता है। तो this is all about Leo Major, Cassiopeia. हमने पढ़ा ओरियन के बारे में, हमने पढ़ा पोल स्टार को हम कैसे लोकेट कर सकते हैं, हमने उर्सा मेजर के बारे में पढ़ा। तो यही चार कॉन्स्टेलेशन आपके Class 8 में है। आई होप आपको चारों समझ में आ गए होंगे। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हम सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। हमने फर्स्ट पार्ट में मून के बारे में पढ़ा, सेकंड पार्ट में हमने मून के साथ-साथ स्टार्स के बारे में पढ़ा और कॉन्स्टेलेशंस के बारे में पढ़ा। अब हम अपनी थर्ड पार्ट में सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। Hope you loved this video. अगर वीडियो पसंद आए मेरी जान तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ, सहेलियों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करो। मिलते हैं अपनी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, सत श्री अकाल, बाय बाय।